लग रहा है ना बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स ये नाश्ता, बहुत ही झटपट बन करके रेडी जाता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं रेनू अपने यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, ये साबूदाने से बनी रेसिपी मैं लेकर के आई हूँ, जो कि आपको टाइटल और थंबनेल देखकर तो पता ही चल गया होगा। बहुत ही झटपट बन करके रेडी हो जाती है फ्रेंड्स ये रेसिपी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर आपको व्रत के टाइम पे बनाना है तो आप व्रत के टाइम पे भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने साबूदाना ले लिया है और साबूदाने को अच्छे से हमने कॉटन के कपड़े से पोंछ लिया था, जिससे कि मतलब जैसे कि मार्केट से लाते हैं तो इसमें थोड़ा धूल जैसा रहता है, तो इसलिए जब भी बनाते हैं हम तो उसको थोड़ा साफ़ कर लेते हैं, पोंछ लेते हैं कॉटन के कपड़े से। तो देखिए हमने इसको पोंछ लिया अच्छे से और यहाँ पे हमने ये दो आलू छील करके ले लिए, छील के धुल लिया है हमने आलू को। और अब चलिए हम सबसे पहले बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमने मिक्सर जार ले लिया है और अब इस मिक्सर जार में हम ऐड करेंगे साबूदाना। जो हमने साबूदाना लिया है मिक्सर जार में, देखिए साबूदाने को हमने ऐड कर दिया और अब इस साबूदाने को हमें बारीक पीस लेना है। तो देखिए हमने बारीक एकदम मतलब कि पीसा है हमने इसको। जब पीसते वक्त क्या है ना फ्रेंड्स, जब थोड़ा थोड़ा रुक रुक करके पीसिए तो एकदम फाइन पाउडर इसका बन करके रेडी हो जाता है, बहुत ही अच्छा बनता है। और अब इसमें हम ये काट लेंगे आलू, जो हमने दो आलू लिया था छील करके ना, आलू को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए तो बहुत ही परफेक्ट पिस जाता है अच्छे से। तो देखिए हमने आलू को इसी तरीके से टुकड़ों में काट लिया है, दोनों आलूओं को इसी तरीके से हम काट लेंगे। और आलूओं को काटने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो मसालों में जैसा कि व्रत के लिए हम बना रहे हैं तो इसमें सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमने एक हरी मिर्च डाल दी है और ये हरी मिर्च डालने के बाद यहाँ पे हम इसमें डालेंगे हरी धनिया। तो हरी धनिया को भी हम बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटेंगे, थोड़ा मोटे टुकड़ों में ही काट करके इसमें ऐड कर देंगे। और ये अगर नॉर्मल टाइम पे आप बना सक, बना रहे हैं तो इसमें सेंधा नमक की जगह आप नॉर्मल नमक यूज़ कीजिए। और यहाँ पे देखिए हमने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। और इस अगर हम व्रत के लिए बना रहे हैं तो इसमें हम सेंधा नमक यूज करेंगे। तो देखिए व्रत यहाँ पे हमने एक चम्मच सेंधा नमक डाल दिया है। ये मतलब अपने स्वाद के हिसाब से लीजिएगा नमक, जितना कि आप ये नाश्ता बना रहे हैं नमक उतना उसके हिसाब से ही ऐड करिएगा। और अब इसमें हम ऐड करेंगे मूंगफली के कुछ दाने। तो मूंगफली के दाने ले लिए हैं हमने यहाँ पे। देखिए साठ एम एल का हमारा कप है, इससे आधा एम एल ही, आधा कप ही लिया है, मतलब तीस एम एल के लगभग हमने यहाँ पे मूंगफली के दाने ऐड कर दिए हैं। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए नाश्ता बना रहे हैं तो उस हिसाब से बनाइए। और अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। पानी आप अपने बेटर के हिसाब से ऐड करिएगा, कम ज़्यादा के अगर ज़्यादा बेटर है तो ज़्यादा पानी डालिए, कम है तो कम ही डालिए। और अब इसको हम पीस लेंगे। तो देखिए हमने इसको मतलब पीस लिया है खूब अच्छे तरीके से, बहुत ही परफेक्ट डो हमारा इसका बन करके रेडी है। अगर आप पानी ज़्यादा कर देंगे फ्रेंड्स तो ये गीला हो जाएगा, तो इसलिए पानी का खास ख्याल रखिए। जब पीसने लगे तो पानी अपने हिसाब से डालिए। और अब इस बेटर को हम इस तरीके से चम्मच से निकालते हुए बाउल में ऐड कर देंगे।
और अगर पानी कम डालेंगे तो फिर उसके बाद आपका नाश्ता परफेक्ट बनेगा। और फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन दबा लीजिएगा, जिससे कि हम जो भी नया वीडियो लेकर के आए उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। और वीडियो को बगैर स्किप किए हुए देखिएगा, जिससे कि आपकी भी रेसिपी परफेक्ट बने। तो देखिए, इसी तरीके से हमने इस बेटर को निकाल लिया बाउल में और अब अच्छे से इसको हाथों से हमने मिक्स कर दिया है। थोड़ा सा ऊपर नीचे वैसे मिक्सर में ऐड करने पे, पीसने पे तो खूब अच्छे से मिक्स ही हो जाता है, मगर थोड़ा सा हाथों से अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और अब इसको दो तीन पार्ट में मतलब अगर ज़्यादा बेटर है अपने उस हिसाब से कितने बड़े कितने मोटे आपको इसकी लोइया बनानी है, उस हिसाब से दो तीन पार्ट में इसको हम बांट लेंगे। और अब इसके बाद इसकी लोइया हमने बना ली है थोड़ी बड़ी सी और अब इस देखिए हमने ले लिया है चकला, चकले पे हमने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है। ऑयल है यहाँ पे हमने रिफाइंड ऑयल थोड़ा सा लगाया है। और अब इसको हाथों से प्रेस करते हुए ही इस तरीके से देखिए हम फैला लेंगे। आप चाहें तो बेलन से भी इसको बेल दीजिए, मगर हम इसको सिर्फ हाथों से ही प्रेस करते हुए देखिए इसी तरीके से हल्के हाथों से दबाते हुए हल्के हल्के हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए इसको इसी तरीके से हम सेट कर लेंगे। और इसके बाद अब अच्छे से इसको हम कट करेंगे। तो इसके चारों साइड से थोड़ा थोड़ा शेप देने के लिए मतलब चारों साइड से कट कर देंगे और इसके जो चारों साइड से कट निकलेगा उसको हम निकाल करके साइड में रख देंगे। चारों साइड का देखिए हमने कट लगा लिया है और अब इसको हम हटा देंगे। और फिर इसको हटाने के बाद इसमें हम लगाएंगे कट। तो कट आप अपने शेप मतलब शेप अपने आप हिसाब से दीजिए किस शेप में बनाना चाहते हैं उस नाश्ते को, वैसा आप बनाइए। तो देखिए हम हमने इसमें से बीच में से दो पार्ट लगा, दो भाग का कट लगा दिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ी लोइया हमने नहीं रखी थी। और इसके इसी साइड से दूसरे साइड से भी हमने दो भाग कट कर दिया। तो ये मतलब चार भागों में चार शेप में कट हो गया है। और अब इसमें हम बीच से कट करेंगे तो देखिए ट्रायंगल शेप में खूब अच्छे से कट हो जाएगा। इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को काट करके बना करके रेडी कर लेंगे। तो देखिए हमने सारे नाश्ते को कट करके रेडी कर लिया है और कितना अच्छा लग रहा है ना फ्रेंड्स देखने में। और चलिए इसको हम फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए इधर देखिए हमने गैस की फ्लेम को ऑन करके कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में हमने ऐड कर दिया है रिफाइंड ऑयल। व्रत में खाने वाला जो भी ऑयल आपके यहाँ यूज होता हो, मूंगफली का ऑयल या कोई भी ऑयल या यूज होता हो या आपके यहाँ व्रत नाश्ता घी में बनाया जाता हो तो घी भी यूज कर सकते हैं। जिसमें भी फ्राई करना हो आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, उसमें मतलब फ्राई कर सकते हैं। अब जितना एक बार में कढ़ाई में आ जाए उतना हम एक एक करके ऐड कर देंगे इस नाश्ते को। जितना एक बार में अच्छे से आ जाए कढ़ाई में उतना देखिए हमने ऐड कर दिया है। और अब ऐड कर देने के बाद इसको हम तीन चार मिनट के लिए लगभग मतलब गैस की फ्लेम को यहाँ पे हमने मीडियम हाई करके रखा है। तो तीन मिनट के लगभग हम एक साइड से अच्छे से पकने देंगे। थोड़ा क्रिस्पी हो जाए तो अच्छे से ये पलटने लगेगा कि देखिए कितने अच्छे से फूले फूले लगने लगे हैं हमारे नाश्ता ये ना।
बहुत ही अच्छे से फूल करके रेडी हो जाते हैं और बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स ये नाश्ता बनाने पे। तो देखिए इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को अलट पलट देंगे और अलट पलट करके धीरे धीरे सारे नाश्ते को देखिए हमने खूब अच्छे से पलट दिया है और अब इसको इसी तरीके से दो मिनट, तीन मिनट तक और पका के अच्छे से रेडी कर लेंगे। तो देखिए हमारा नाश्ता पक चुका है, बहुत ही अच्छा, कितना अच्छा लग रहा है देखने में फ्रेंड्स, बहुत ही क्रिस्पी बन करके रेडी हो जाता है। और इसको खाने में गर्मा गर्म सर्व करिए ना फ्रेंड्स तो बहुत ही अच्छा लगेगा, बच्चे बड़ों को बहुत पसंद आएगा। एक बार इस नाश्ते को बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब इसी सेम कढ़ाई में हम ये जो हमारा और बचा हुआ नाश्ता है उसको भी हम ऐड कर देंगे और ऐड कर देने के बाद इसी तरीके से उसको भी हम फ्राई कर लेंगे। सेम प्रोसेस इसमें भी करना है आगे। आप मतलब कि सेफ और प्रोसेस अपने हिसाब से रखिए। और देखिए हमने सारे नाश्ते को पका करके रेडी कर लिया है और हमने प्लेट में सर्व कर लिया है नाश्ते को। अगर ये नाश्ता आप व्रत में बना रहे हैं तो इसके लिए व्रत वाली चटनी या दही के साथ ही यूज कीजिए। और अगर नॉर्मल टाइम पे बना रहे हैं इस नाश्ते को आप तो मतलब किसी भी चटनी के साथ, जो नॉर्मल टाइम पे आपके यहाँ सॉस चटनी या जो भी खाया जाता है उसके साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी हमारा ये नाश्ता बनकर के रेडी है फ्रेंड्स। और हरी मिर्च साथ में हमने तल करके रख ली है। तो आप इस रेसिपी को बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे एक और नई वीडियो हम आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए Radhe Radhe, thanks for watching.